दो दिन पहले मैंने यूट्यूब के ऊपर एक कम्युनिटी पोस्ट डाला था HP Victus के रिगार्डिंग कि अगर आपका HP Victus से रिलेटेड कोई डाउट्स हैं तो आप कमेंट करके बताइए, मैं उसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो लाने की कोशिश करूँगा। तो कुछ लोगों के डाउट्स आए हैं तो उन्हीं को मैं इस वीडियो में आंसर करने की कोशिश करूंगा और हो सकता है कि बहुत सारे लोगों के डाउट उससे मैच भी कर जाएं। तो अगर आप इस चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना और इंस्टा पर भी फॉलो कर लेना। तो पहले कमेंट से शुरू करते हैं। एम आर डेविल पूछते हैं कि HP Victus i five twelfth gen sixteen fifteen versus Omen sixteen fifty six hundred H with sixteen fifteen कौन सा बेटर रहेगा। तो ये HP Victus ये रहा और ये रहा एच पी ओमन। इन दोनों में से ये कंपैरिजन करना चाह रहे हैं कि इन दोनों में से कौन सा ज़्यादा बेटर रहेगा। तो मैं अगर HP Victus की बात करता हूँ तो इसका प्राइस है सिक्सटी सिक्स थाउजेंड और ओमन का जो प्राइस है ये सेवेंटी टू थाउजेंड। तो दोनों में प्राइस का बहुत ज़्यादा गैप है। सेल में भी इन दोनों का जो प्राइस है उनमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस रहने वाला है। सेल में जो विक्टस का प्राइस है वो सिक्सटी थाउजेंड में मिल जाता है। वहीं पे अगर मैं ओमन की बात करूँ तो इसका प्राइस मुझे लगता है कि ये सिक्सटी एट या फिर सेवेंटी थाउजेंड के अंडर रहने वाला है। तो इसमें भी जो है वो सेल में भी प्राइस में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिल रहा है। लेकिन मैं विक्टस की बात करूं, इसमें आपको ज़्यादा बेटर सीपीयू मिलता है, लेकिन जो इसकी बैटरी है वो फिफ्टी टू वाट आवर की है, तो बैटरी बैकअप ज़्यादा नहीं मिलेगा, मैक्सिमम तीन घंटे मिलेगा नॉर्मल यूज़ में। वहीं पे अगर मैं ओमन की बात करूं तो इसमें जो सीपीयू है वो ज़्यादा अच्छा नहीं है comparison to Victus. Ryzen five fifty six hundred H मिलता है, लेकिन जिसमें बैटरी है वो सेवेंटी वाट आवर की बैटरी इसमें देखने को मिलती है। तो इसमें आपको बैटरी बैकअप पाँच घंटे तक मिल जाएगा नॉर्मल यूज़ में। और इनके प्राइस में डिफरेंस का जो एक कारण है, तो जो ओमन है वो एक प्रीमियम सीरीज का लैपटॉप है, इसलिए इसकी ब्रांड वैल्यू ज़्यादा है और इसका प्राइस भी ज़्यादा है। लेकिन अगर मैं विक्टस की बात करूं तो इसमें भी आपको एसएसडी के लिए कोई भी एक्स्ट्रा स्लॉट देखने को नहीं मिलता है, और जो ओमन है इसमें भी कोई एक्स्ट्रा स्लॉट देखने को नहीं मिलता है एसएसडी का। लेकिन इसका एक ही सॉल्यूशन है कि आप यहाँ पे जो पाँच सौ बारह जी बी लगी हुई है इसे निकाल करके यहाँ पे एक टी बी आप अपग्रेड कर सकते हैं, लेकिन ये महंगा पड़ेगा। अब बात करते हैं कि दोनों में से कौन सा बाई करना चाहिए। तो दोनों का जो प्राइस में है वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है। तो HP Victus का जो प्राइस है वो काफ़ी सही है, सिक्सटी थाउजेंड के अंडर। अगर आपको प्रोडक्टिविटी के लिए लैपटॉप लेना है तो HP Victus ज़्यादा बेटर रहेगा। ओमन की तरफ जाना चाहते हैं तो मैं आपको ओमन तभी सजेस्ट करूंगा अगर सेल वगैरह में ओमन का प्राइस सिक्सटी फाइव थाउजेंड में आ जाता है तो सिक्सटी फाइव थाउजेंड के अंडर आप ओमन को बाई कर सकते हैं। लेकिन उससे ज़्यादा अगर इसका प्राइस रहता है तो मैं इसे रिकमेंड नहीं करूँगा। अगर सत्तर हज़ार तक इसका प्राइस रहता है तो सत्तर हज़ार में मुझे लगता है आपको एचपी का ही लैपटॉप लेना है। तो एचपी का ही लैपटॉप अगर लेना है तो एचपी ओमन का प्राइस अगर सेवेंटी थाउजेंड रहता है तो सेवेंटी थाउजेंड के अंडर आपको एचपी का ही दूसरा लैपटॉप मिल जाता है, या तो आपको बेटर सीपीयू के साथ में मिल जाएंगे या फिर बेटर जीपीयू के साथ में मिल जाएंगे। जैसे कि एक लैपटॉप ये, इसमें आपको Ryzen seven fifty eight hundred H देखने को मिलता है और जो जीपीयू है वो जी टी एक्स सिक्सटीन फिफ्टीन है, लेकिन इसका जो प्राइस है वो सेवेंटी थ्री थाउजेंड अभी दिखा रहा है। सेल में आपको ये सिक्सटी एट थाउजेंड के अंडर मिल जाएगा। अगर सिक्सटी फाइव थाउजेंड के अंडर मिलता है तो ओमन की तरफ आप बिल्कुल जा सकते हैं। दूसरे कमेंट की ओर बढ़ते हैं। डी वाई ब्लॉक्स पूछते हैं कि H P Victus i five twelve four fifty H G T X sixteen fifty versus Dell G fifteen i five eleven two sixty H R T X thirty fifty कौन सा अच्छा है। ये भी HP victus को सीधा डेल जी फिफ्टीन के साथ में कंपेयर करना चाह रहे हैं। देखो HP victus का जो प्राइस है वो सिक्सटी सिक्स थाउजेंड है और डेल जी फिफ्टीन का जो प्राइस है वो सिक्सटी सेवन थाउजेंड है। सेल में इन दोनों का जो प्राइस है, जो डेल का प्राइस है वो आपको सिक्सटी टू या सिक्सटी थ्री देखने को मिलता है और जो विक्टस है उसका प्राइस सिक्सटी थाउजेंड देखने को मिल जाता है। तो सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना है कि आपकी मेन प्रायोरिटी क्या है, कि आपको गेमिंग के लिए लैपटॉप लेना है या फिर प्रोडक्टिविटी के लिए आपको लैपटॉप लेना है। तो देखो HP victus में आपको ज़्यादा बेटर सीपीयू मिलता है। अगर आपको day to day normal task करने हैं, मल्टीटास्किंग करनी है और आपको थोड़ी बहुत वीडियो एडिटिंग भी करनी है तो HP victus ज़्यादा बेटर रहेगा। लेकिन अगर आपको रेगुलर बेसिस पे गेमिंग करनी है, मेन प्रायोरिटी अगर आपकी गेमिंग है तो आपको ज़्यादा अच्छा जीपीयू के लिए जाना चाहिए, क्योंकि डेल जी फिफ्टीन में आपको आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी मिलता है। नेक्स्ट कमेंट की अगर बात करें तो आशुतोष मौर्य पूछते हैं कि Victus i five twelfth gen thirteen fifteen versus Ryzen five fifty six hundred H thirty fifty T I which will be better overall. I am so confused with so many variants. क्या आप ये सारे वेरिएंट्स का समराइज़ करके कंपैरिजन वीडियो बना सकते हैं, क्योंकि यूट्यूब पे ऐसा कोई वीडियो नहीं है। तो मैं ज़रूर कोशिश करूँगा ये सारे वेरिएंट्स की एक डेडिकेटेड वीडियो बनाने की। तो आप पूछना चाह रहे हैं कि i five twelfth gen thirteen fifteen और Ryzen five fifty six hundred H thirteen fifteen T I, इन दोनों में से कौन सा ज़्यादा बेटर रहेगा ओवरऑल। तो ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो i five twelfth gen thirteen fifteen ज़्यादा बेटर रहेगा इन दोनों में से। नेक्स्ट कमेंट की अगर बात करें तो सावन पूछते हैं कि bro HP Victus sixteen i five eleven gen sixteen fifteen has so much lag and hang kind of Windows and fast battery drain problem. तो आप इस मॉडल की बात कर रहे होंगे जो कि फ्लिपकार्ट के ऊपर मिल रहा है। इसमें आपको आई फाइव देखने को मिलता है इलेवन जेन के साथ में। तो सबसे पहले अगर इसकी रैम की मैं बात करूं तो इसमें आपको जो रैम की फ्रीक्वेंसी है वो दूसरे लैपटॉप से कम मिलती है। दूसरे लैपटॉप में थर्टी टू मेगाहर्ट्ज़ मिलती है, लेकिन इसमें twenty nine hundred thirty three megahertz मिलती है। लेकिन मुझे नहीं लगता कि इससे कोई भी नॉर्मल यूज़ में आपका लैपटॉप हैंग करने लगेगा। अगर तो नॉर्मल यूज़ में लैग कर रहा है तो आप एक काम कर सकते हैं, आपके लैपटॉप के ऊपर एचपी का व्हाट्सअप सपोर्ट नंबर होगा तो उस पर आप जो है वो कांटेक्ट कर सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम बता सकते हैं, तो आपको वहाँ से सॉल्यूशन मिल जाएगा अगर सॉफ्टवेयर रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होगी। लेकिन अगर मल्टीटास्किंग वगैरह में लैग करता है, उस टाइम जो है वो लैग करता है, तो आप एक काम कर सकते हैं कि आठ जी बी रैम आपको और अपग्रेड करना है तो उससे जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और लैग होने का एक और प्रॉब्लम ये भी हो सकता है कि जो gaming laptop है वो ज़्यादा पावर कंज्यूम करते हैं, और अगर आप कोई ऐसा सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं कि जिसमें कि ज़्यादा पावर की ज़रूरत है तो आपको उसे पावर से कनेक्ट करना ही पड़ेगा। दूसरा, आपने कहा कि आपको फास्ट बैटरी ड्रेन प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, तो ये भी सॉफ्टवेयर से रिलेटेड भी हो सकता है। तो इसके लिए आप एक काम कर सकते हैं, जो ओमन का सॉफ्टवेयर आपको देखने को मिलता है, ओमन गेमिंग हब, इसे ओपन करके आप यहाँ पे परफॉर्मेंस एंड कंट्रोल पे जाके यहाँ पे क्वाइट मोड पे सेट कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा नॉर्मल यूज़ कर रहे हैं तो डे टू डे टास्क में, तो यहाँ पे आप क्वाइट मोड पे ऑन इसे रख सकते हैं और आप अपनी जो ब्राइटनेस वगैरह है उसे भी कम कर सकते हैं। तो इससे आपको थोड़ा बैटरी बैकअप में मदद मिलेगी। नेक्स्ट कमेंट की बात करते हैं और ये लास्ट कमेंट है। उदित चौहान कहते हैं कि मैंने अभी HP Victus i five twelve generation buy किया है, लेकिन पंद्रह डेज ऑफ यूज़ के बाद उसमें राइट साइड में एक्स्ट्रा गैप है, हिंज एरिया में, लेफ्ट साइड वाले में नहीं है। आप गूगल पर ये आर्टिकल भी सर्च कर सकते हैं एक्स्ट्रा गैप वाला। तो क्या फ्यूचर में ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है या मुझे कंपनी वालों से बात करनी चाहिए या फिर ये नॉर्मल डिज़ाइन है? तो मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि आपको ये इमेज दिख रही है तो यहाँ पे आपको देख रहा होगा कि यहाँ पे गैप आ रहा है बीच में। वहीं पे अगर लेफ्ट साइड की बात करें तो यहाँ पे कोई भी गैप नहीं है। तो जैसे कि आप कह रहे हैं कि क्या ये डिज़ाइन का पार्ट है, तो ये डिज़ाइन का पार्ट बिल्कुल भी नहीं है। तब होता ये डिज़ाइन का पार्ट अगर सभी लैपटॉप में इसी तरह का गैप नज़र आता, लेकिन ये कुछ ही मॉडल में आपको देखने को मिल रहा है। और ऐसा नहीं कि बस ये एचपी में ही देखने को मिलता है, बहुत सारे हर ब्रांड के लैपटॉप के साथ में ऐसा किसी किसी मॉडल में देखने को मिल जाता है। यहाँ तक कि मैकबुक में भी ऐसी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो मैं कहूँगा कि आपको बात करनी चाहिए, आपको रिटर्न करने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। अगर रिटर्न हो जाता है तो सबसे बढ़िया है, अगर नहीं हो पाता है तो जितना मैंने इंटरनेट के ऊपर लोगों का एक्सपीरियंस पढ़ा है तो वो कह रहे हैं कि उनको भी ऐसी प्रॉब्लम थी, लेकिन तीन चार साल के बाद भी उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। मतलब ज़्यादातर लोग जो है वो कह रहे हैं कि इस तरह की प्रॉब्लम थी उन्हें, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं आई है हिंज में। लेकिन आपको केयरफुल रहना होगा, जब भी आप लैपटॉप की लीड को ओपन करते हैं तो आपको साइड वगैरह से ओपन नहीं करना है, बीच से ओपन करना है और मतलब आपको थोड़ा सावधानी बरतनी पड़ेगी। बाकी मुझे नहीं लगता कि फ्यूचर में ये ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, क्योंकि बहुत कम गैप है और जिनको ये प्रॉब्लम आई थी उन्हें भी कोई ऐसे फ्यूचर में तीन चार साल बाद भी ऐसी कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली। लेकिन अगर आप रिटर्न कर सकते हैं तो आपको रिटर्न कर लेना चाहिए। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इंस्टा पे अगर फॉलो नहीं करा तो वहाँ भी फॉलो कर लेना। अगर आपका कोई और डाउट है तो आप कमेंट करके बताइए, मैं आप सभी को रिप्लाई करता हूँ।